हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 9th Mathematics 1 Algebra का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है Linear Equations in Two Variables. हम लोगों ने इसका Practice Set 5.1 ऑलरेडी कर लिया है, अगर नहीं देखा है तो आप जाके प्लेलिस्ट सेक्शन में देख सकते हैं। आज हम करेंगे Practice Set 5.2 जिसमें वर्ड प्रॉब्लम्स है। अभी वर्ड प्रॉब्लम से सबको डर लगता है, इस साल थोड़ा ज़्यादा डर लगेगा बिकॉज लास्ट ईयर 8th स्टैंडर्ड में चैप्टर 12 बहुत सारे स्कूल्स में ओमिट किया हुआ था। चैप्टर 12 में Practice Set 12.2 जो उसमें मैंने सारे वर्ड प्रॉब्लम्स थे वो बहुत ही ज़्यादा डिटेल में कराए हैं। अगर आपने 8th स्टैंडर्ड में वो चैप्टर नहीं देखा है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अभी जाके वो देख लो, क्योंकि वो चैप्टर में मैंने हर एक वर्ड प्रॉब्लम में बहुत ही ज़्यादा बेसिक से एक एक वेरिएबल कैसे रिलेशन निकालना सब कुछ एक्सप्लेन किया हुआ है। ऐसा नहीं कि हम लोग 5.2 में वो नहीं करेंगे, लेकिन वो भी आप देख लोगे ना तो 5.2 आपको और ज़्यादा सिंपल लगेगा। है बहुत सिंपल, लेकिन पहली बार वर्ड प्रॉब्लम्स में इतना ज़्यादा मैनिपुलेशन करना होता है ना तो लोग डर जाते हैं और अच्छे से कोई सिखाता नहीं है। स्कूल्स में जनरली एक क्वेश्चन सिखा देते हैं, दो क्वेश्चन सिखा देते हैं, फिर वो लोग आगे बढ़ जाते हैं क्योंकि उनके पास टाइम नहीं होता ना पोर्शन खत्म करने का। तो आप लोग डरो मत, ईजी चैप्टर है। अगर आपको 8th स्टैंडर्ड का वीडियो देखना है 12.2 का तो यहाँ पे ऊपर एक लिंक आएगा, मैंने शायद उसके 4 लेक्चर्स अपलोड किए हैं, तो आए के बाजू में एक लिंक आएगा, उसमें 8th स्टैंडर्ड के आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे। आज हम लोग Practice Set 5.2 Lecture 1 में Question 1 सॉल्व करेंगे, 2 करेंगे एंड 3 करेंगे। हर एक क्वेश्चन हम बहुत डिटेल में करने वाले हैं, तो हो सकता है थोड़ा टाइम लगे। एंड 5.2 में बहुत आराम से कराने वाला हूं बिकॉज वर्ड प्रॉब्लम्स कुछ बच्चों को डिफिकल्ट लगते हैं। तो आज हम इसके 3 क्वेश्चंस करते हैं, शुरू करेंगे। फर्स्ट प्रॉब्लम है, in an envelope there are some 5 rupee notes and some 10 rupee notes. आपके पास एक पर्स जैसा है, उसमें 5 रुपी नोट्स और 10 रुपी नोट्स हैं, कितने हैं आपको नहीं पता। देर आर सम बोला है, सम, ठीक है। Total amount of these notes together is 350 rupees. Total पैसे कितने हैं आपको पता है कि 350 रुपए, 350 रुपीज आपके पर्स में है, लेकिन 5 रुपए की कितनी नोट, 10 रुपीज की कितनी नोट्स वो आपको नहीं पता। आपके पास और कोई नोट नहीं है, ज्यादा दिमाग मत लगाना। Number of 5 rupee notes are less by 10 then twice the number of 10 rupee notes. ये ट्वाइस है यहाँ पे, मिस्टेक है टेक्स्ट बुक में, ठीक है। तो ये एक रिलेशन दिया हुआ है। Then find the number of 5 rupee and 10 rupee notes. तो यहाँ पे है ना, पहले तो एकदम अच्छे से क्वेश्चन समझना है, सॉल्व करना शुरू मत कर देना। क्या है प्रॉब्लम? एक पर्स में 5 रुपी और 10 रुपी के नोट्स हैं, ठीक है। आपको क्या फाइंड करना है कि कितने नंबर ऑफ 5 रुपीज है और कितने नंबर ऑफ 10 रुपी नोट्स है। अब ये फाइंड करने के लिए आपको कुछ कंडीशन देना चाहिए, तो उसने देखो दो कंडीशन दिया हुआ है। पहला कंडीशन है कि ये जो पैसा हो रहा है ना, टोटल अमाउंट, ये सारे नोट्स का मिला के 350 रुपए हो रहे हैं, 350 रुपीज। और दूसरा कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ है कि number of 5 rupee notes is less by 10 then twice the number of 10 rupee notes. ये दूसरी कंडीशन है, ठीक है। दो कंडीशन दी हुई है, 1 2।
जब भी आपको कोई अननोन चीज निकालनी होती है ना, तो जितनी ज्यादा कंडीशन है उतने अननोन्स आप निकाल सकते हैं। इसमें कितने अननोन्स हैं? पांच रुपए के कितने नोट्स है? वन अननोन। दस रुपए के कितने नोट्स है? सेकेंड अननोन। अगर दो अननोन्स दिए हैं तो दो कंडीशन जनरली चाहिए होती है। देखो यहाँ पे दो कंडीशन है, यस, एक कंडीशन ये है कि टोटल थ्री फिफ्टी रुपीज है और दूसरा कंडीशन नंबर ऑफ नोट्स में दिया हुआ है। तो ये दो कंडीशन यूज करके आप बहुत ही इजीली फाइंड कर सकते हैं। क्वेश्चन समझ में आया? फिर सॉल्व करना शुरू करना है। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। पहले समझ लेते हैं कि आपके पास अगर कोई नोट्स दिए हो तो उसमें से आप टोटल मनी या टोटल अमाउंट कैसे कैलकुलेट करते हैं। लेट्स से टेन के आपके पास one two three four, four notes है, तो ये कितने पैसे हुए? आप कैसे ऐड करते हैं? पैसे में तो आपको एकदम फटाफट से एडिशन आ जाता है, पर ये दस रुपए के कितने नोट्स हैं? चार नोट्स हैं, तो आप टेन मल्टीप्लाइड बाय फोर करते हैं। टेन क्यों आया? क्योंकि दस रुपए का नोट है, टोटल फोर नोट्स है इसलिए मल्टीप्लाइड बाय फोर, तो टेन मल्टीप्लाइड बाय फोर कितना आ जाएगा? फोर्टी रुपीज। तो ये फोर्टी रुपीज है। वैसे यहाँ पे देख लो फाइव के कितने नोट्स हैं? One two three four five, five notes हैं। कितने रुपीज के हैं? फाइव रुपीज के, तो फाइव इंटू फाइव आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो टोटल पैसा कितना हो गया यहाँ पे amount? Forty rupees plus twenty five rupees which is sixty five rupees. आप लोग ऐसे कैलकुलेट करते हैं, बट यहाँ पे आपको पता ही नहीं है कि फाइव रुपी के कितने नोट्स हैं और टेन रुपी के कितने नोट्स हैं, ठीक है। तो लेट्स से मैं फाइव रुपी के नोट्स को एक्स ले लेता हूँ और टेन रुपी के नोट्स को वाई ले लेता हूँ, ओके। तो अगर मुझे पैसा कैलकुलेट करना है तो यहाँ पे फाइव रुपीज से कितना पैसा आएगा? फाइव रुपी के नोट्स हैं, कितने नोट्स हैं? एक्स नोट्स हैं, तो फाइव मल्टीप्लाइड बाय एक्स कितना होता है? Five multiplied by x, five multiplied by x होता है फाइव एक्स, ओके। वैसे ही दस रुपए का नोट है, कितने नोट्स हैं? वाई नोट्स, तो ten multiplied by y which is nothing but ten y. तो टेन वाई रुपीज है और फाइव एक्स रुपीज है, टोटल दोनों मिला के कितना होगा? Five x plus ten y. जैसे हमने इसके पहले प्लस किया था सेम वैसे ही होगा ना, एक्स वाई आने से क्या फर्क पड़ता है? कोई फर्क नहीं पड़ता। तो टोटल पैसा कितना हुआ आपके पास? टोटल पैसा आपके पास हुआ five x plus ten y. लेकिन टोटल पैसा क्वेश्चन में ऑलरेडी दिया हुआ है। टोटल पैसा कितना है? Three fifty rupees. Total amount of these notes together is three fifty rupees. तो आप बोलेंगे अरे ये तो साढ़े तीन सौ होना चाहिए। एक कंडीशन आ गया। अब ये सेकंड कंडीशन एकदम ध्यान देना। Number of five rupee notes are less by number of five rupee notes, पांच रुपए के कितने नोट है? एक्स। तो बोल रहा है number of five rupee notes is और are less by ten. Less by ten मतलब माइनस टेन, दस कम ना, तो जितना भी आगे दिया है उसमें से दस कम करना है। तो हम लोग दस कम लिखा है तो पहले दस कम करते हैं। दस कम किससे? Than twice the number of ten rupee notes. दस कम किससे? Twice the number of ten rupee notes. Ten rupee के कितने नोट्स हैं? वाई, तो टू वाई माइनस टेन।
ठीक है, एक बार हम लोग इसको वर्ड्स में भी लिख देते हैं अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो। इसको हटा दो। क्या लिखा है, नंबर ऑफ 5 रुपी नोट्स, तो ऐसे लिखेंगे number of 5 rupee notes is और आर कितना है, less by 10 than what, twice the number of 10 rupee notes. मतलब लेस बाय 10 किससे, twice the number of, twice मतलब 2 multiplied by number of 10 rupee notes. यह आ गया अपना second condition. Number of 5 rupee notes क्या है, x, number of 10 rupee notes क्या है, y। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये हम लोग जब यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है, तो हमको इसके जगह पे क्या मिलेगा, 2, और ये number of 10 rupee notes है y, तो टू वाई माइनस टेन। इसमें से ये टू वाई को इस तरफ लेके आओ तो क्या हो जाएगा, आपको मिलेगा therefore x minus two y equal to, ये माइनस टेन को इधर ही रखो, माइनस टेन। ठीक है, ये हो गया इक्वेशन 1, ये हो गया इक्वेशन 2। क्या आपको ये सॉल्व करना आता है, बताओ मुझे। बहुत ही इजीली सॉल्व कर सकते हो ना, है कि नहीं? ये आप बहुत ही इजीली कर सकते हो बिकॉज 5.1 में मैंने ऐसे इक्वेशंस दो दो तीन तीन मेथड से आपको सॉल्व करके बताया। ठीक है, तो ये बहुत ही इजीली आप सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे ये इक्वेशन और ये इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो x और y का वैल्यू मिल जाएगा। X से आपको पता चलेगा कि 5 रुपीज के कितने नोट्स हैं, y से आपको पता चलेगा कि 10 रुपी के कितने नोट्स हैं। ओके, ये इक्वेशन सॉल्व करके बताऊंगा मैं बाद में, लेकिन अभी सिर्फ समझ लो कि मेन प्रॉब्लम क्या है वर्ड प्रॉब्लम में, ये इक्वेशन लाना। ये इक्वेशन एक बार आ गया तो आपका काम हो गया। वीडियो पॉज करके एक बार फिर से ये देखो, अच्छे से समझो मैंने कंडीशन कैसे लिखा है, फिर मैं इसको बताता हूं लिखेंगे कैसे। ओके, तो हम लोग लिखेंगे इसको ऐसे, let the number of rupees 5 notes be x and the number of rupees 10 notes be y। 5 रुपए और 10 रुपए के नोट्स थे, तो amount in rupees 5 notes कितना होगा, 5 रुपीज के अगर x नोट्स है तो 5 इंटू एक्स अमाउंट होगा ना, तो 5x आ जाएगा। And amount in rupees 10 notes कितना होगा, 10 रुपए के y नोट्स है तो 10 multiplied by y which is nothing but 10y। तो टोटल अमाउंट कितना हो गया, 5 रुपए में 5x प्लस 10 रुपीज के भी तो है 10y। बट फर्स्ट कंडीशन में दिया है कि उसके पास टोटल पैसा 350 रुपीज था, बट हमको पता है 5x प्लस 10y है टोटल पैसा, तो मैं बोल सकता हूं 5x plus 10y is equal to 350। Okay, यहाँ पे लिखा है देखो according to the first condition. Second condition क्या बोल रहा है वो, number of 5 rupee notes are less by ten, less by ten मतलब minus ten, than twice the number of ten rupee notes, twice the number of ten rupee notes. Number of five rupee notes हमने x लिया था and number of ten rupee notes हमने y लिया था, तो 2 मल्टीप्लाइड बाय y हो जाएगा टू वाई, ये माइनस टेन ऐसे का ऐसा, ये टू वाई को इधर लेके आओ तो आ जाएगा x माइनस टू वाई, ये माइनस टेन बेचारा यहाँ पे अकेला बच जाएगा। तो ये हमको मिल गए दो इक्वेशंस, ठीक है। ये हो गया अपना इक्वेशन 1 और ये हो गया अपना इक्वेशन 2। ये दोनों इक्वेशन को सॉल्व करना है, बहुत ही इजीली हो जाएगा ना सॉल्व। देखो यहाँ पे इधर फाइव एक्स है, यहाँ पे सिर्फ एक्स है। आपको चाहिए तो आप इसको 5 से मल्टीप्लाई कर सकते हो सबको, या फिर यहाँ पे देखो टेन वाई है और यहाँ पे माइनस टू वाई है। आपको चाहिए तो इसको 5 से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो जाएगा, ये ये फाइव एक्स हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा टेन होएगा ना 2 से मल्टीप्लाई होके, तो दोनों सेम हो रहा है, टेन टेन, साइन अलग अलग है, तो इसको 5 से मल्टीप्लाई होके हमारा काम हो सकता है। तो हम लोग इक्वेशन 2 को 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे और एक नया इक्वेशन लेके आएंगे, इक्वेशन 3। ये जनरल मेथड है जो हम लोगों ने Practice Set 5.1 के सेकंड लेक्चर में सीखा था। ओके, तो यहाँ पे देख लो, यही सेकंड इक्वेशन में मैंने 5 से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों साइड, एक साइड नहीं कर सकते, एक टर्म नहीं कर सकते, पूरे को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। सिर्फ एक को करोगे तो बाकी दोनों बुरा मान जाएंगे। तो मैंने 5 को इससे भी मल्टीप्लाई कर दिया और 5 को इससे भी मल्टीप्लाई किया। जब इससे किया तो देखो 5 इंटू एक्स आ जाएगा फाइव एक्स, और यहाँ पे ये प्लस है ये माइनस है, तो plus into minus minus, five two ज़ा टेन, साथ में वाई था तो वाई। यहाँ पे देखो प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, फाइव टेन ज़ार आ जाएगा फिफ्टी। ठीक है, ये आ गया हमको इक्वेशन 3। ये इक्वेशन 3 कहाँ से आया? सेकंड में से ही आया है। तो अभी सेकंड को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, फर्स्ट को देखो और थर्ड को देखो। क्यों किया हमने ऐसा? देखो यहाँ पे ये टर्म और ये टर्म सेम हो रहा है, ये भी सेम हो रहा है, लेकिन दोनों का साइन सेम है ना। साइन अलग अलग होगा तो हम लोग सीधा ऐड करेंगे तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि देखो टर्म टेन वाई टेन वाई है, लेकिन एक जगह प्लस है एक जगह माइनस है। तो इक्वेशन 1 एंड 3 को ऐड कर देते हैं, क्या आ जाएगा ऐड करके? अच्छे से देखो, हम लोग सिर्फ ये दोनों टर्म को देख रहे हैं अभी। ओके, दोनों को ऐड करना है, तो यहाँ पे मैंने ये इक्वेशंस देखो वापस कॉपी कर लिए, कौन से कौन से, पहले ये वाला five x plus ten y equal to three fifty and फिर five x minus ten y equal to minus fifty. दोनों को ऐड कर रहे हैं। क्यों ऐड कर रहे हैं? बिकॉज ऐड करने पे दोनों कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो पहले हम लोग ये दोनों को कैंसिल कर देंगे, plus ten y minus ten y zero हो जाता है, तो ये गया। फिर यहाँ पे देखो five x plus five x, दोनों के पास एक्स है तो फाइव प्लस फाइव आ जाएगा आपके पास टेन, लेकिन साथ में एक्स था, इक्वल टू यहाँ पे three fifty minus fifty, three fifty में से माइनस फिफ्टी करेंगे तो बचेगा आपके पास थ्री हंड्रेड। ओके, तो एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा, थ्री हंड्रेड अपॉन टेन, क्योंकि ten x equal to three hundred, तो x अगर अकेला करना है तो टेन को उधर भेजना पड़ेगा, टेन यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहां जाके डिवाइड होगा। अब इसको कट करो, ये जीरो के साथ जीरो कट, थर्टी अपॉन वन कितना होता है थर्टी, देखो हम लोग को x का वैल्यू आ गया थर्टी। ठीक है, अभी x का वैल्यू मिल गया, ये x का वैल्यू आपको टू थ्री इक्वेशन वन कहीं पे भी सब्सटीट्यूट करके y का वैल्यू निकालना है। ठीक है, मैं ना ये इक्वेशन सॉल्व करने का आपको एक और तरीका बताऊंगा, पहले ये एक तरीका समझ लो। तो ये x इक्वल टू थर्टी मैं इक्वेशन टू में सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ, ओके सही रहेगा ना इक्वेशन टू में। तो x equal to thirty equation two में सब्सटीट्यूट करके क्या आएगा, यहाँ पे देख लो, ये है इक्वेशन टू, उसमें मुझे x के जगह पे थर्टी डालना है, तो क्या आ जाएगा, x के जगह पे मैं लिख दूंगा थर्टी। ओके, अब देखो ये थर्टी को इधर ही रखो, ये माइनस टेन को इधर लेके आओ तो हो जाएगा प्लस टेन इक्वल टू, ये माइनस टू वाई का वैल्यू चाहिए उसको उधर भेज दो, उधर जाके वो क्या बन जाएगा प्लस टू वाई, तो खाली टू वाई लिख सकते हो ना। थर्टी प्लस टेन हो जाएगा forty equal to two y. आपको सिर्फ y का वैल्यू चाहिए, टू को यहाँ से भगाओ, टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, वहां जाके डिवाइड होगा, तो आपको मिलेगा देयरफॉर फोर्टी अपॉन टू, और यहाँ पे क्या बचेगा खाली y। फोर्टी और टू दोनों एक टेबल में जाते हैं, कट करो, टू वन जार और ये आ जाएगा टू टू जार फोर, टू जीरो जार जीरो, तो ट्वेंटी अपॉन वन कितना होता है, ट्वेंटी अपॉन वन होता है twenty. Twenty equal to y को आप क्या लिख सकते हो, y equal to twenty, same है ना दोनों। तो आपको x का वैल्यू भी मिल गया, y का वैल्यू भी मिल गया। ये जो सॉल्व किया है ना हमने, ये 5.1 में हमने ऑलरेडी छह सात क्वेश्चन सॉल्व कर लिए दो तीन मेथड से, तो इसमें आपको डिफिकल्टी नहीं आना चाहिए। ठीक है, y भी मिल गया और x भी मिल गया। तो फाइनल आंसर क्या लिखेंगे, x और y क्या था, x था पांच रुपए के नोट और y था टेन रुपी के नोट्स। ठीक है, तो आंसर फाइनल आंसर में आपको देखो लिखना है find the number of five rupee and ten rupee notes, तो हम लोग लिख देंगे फाइनल आंसर में यही। तो there are thirty notes of rupees five, क्योंकि x मतलब पांच रुपए के नोट्स थे, and twenty notes of rupees ten, y मतलब टेन रुपी के नोट्स थे, तो twenty notes of rupees ten in the envelope. ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। एक बार पूरा सोल्यूशन फिर से देखो। इसमें ना बच्चों यहां तक जो हमने किया ना, यहां तक ये पार्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपने वर्ड प्रॉब्लम को दो इक्वेशन में कन्वर्ट किया। आपको ये वन और टू दिया नहीं था, आपने ये सब दिमाग खराब करके वन और टू निकाला है, फ्री में नहीं मिला है। फिर इसके बाद जो किया है ये तो Practice Set 5.1 में हमने ऑलरेडी सीख लिया, ये और ये वाला पार्ट। बस इस पे बहुत ज्यादा ध्यान दो। इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे आके रॉन्ग कर दो, ये पूरा सही किया और यहाँ पे गलत हो गया तो भी मार्क्स तो नहीं मिलेगा। ध्यान दोनों में देना है, लेकिन ज्यादा दिमाग आपको यहां तक लगाना है। ओके।
आया समझ में? चलो आराम से आपके नोटबुक में एक एक लाइन समझ समझ के कॉपी करो। कंडीशंस पे बहुत ध्यान देना। ये फर्स्ट पेज है और ये उसका सेकंड पेज। नेक्स्ट करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में दिया है the denominator of a fraction. एक फ्रैक्शन है, ठीक है, तो फ्रैक्शन में तो आपको पता है क्या क्या होता है, ऊपर numerator होता है, नीचे denominator होता है। Denominator is one less than twice its numerator. कुछ तो कंडीशन दिया है, denominator और numerator में क्या रिश्ता है, कौन किसका मामा है वो दिया हुआ है। If one is added to the numerator and denominator, कौन उसका चाचा है वो भी दिया हुआ है। देखो दो कंडीशन दी हुई है। The ratio of numerator to denominator is three to five. आपको fraction फाइंड करना है। fraction फाइंड करने के लिए आपको numerator भी चाहिए और denominator भी चाहिए। हम लोग अज्यूम कर लेते हैं कि numerator x है और denominator y है। X और y की वैल्यू मिल गई तो आपको पूरा fraction मिल जाएगा ना। X के जगह पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे, y के जगह पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे, y का वैल्यू तो हम लोगों को उसका वैल्यू मिल जाएगा। हीरो बन के ऐसे मत बोलना, अरे देखो यहाँ पे दिया है थ्री टू फाइव, ऐसे लिख देते हैं, यही है fraction. फाइंड द fraction मतलब ये वाला fraction नहीं जो दिया है, वो पूरा कंडीशन के साथ जो fraction आता है वो देना है। तो सबसे पहले तो अज्यूम करते हैं कि let the numerator be x and denominator be y। तो यहाँ पे लिख लिया numerator x denominator y, fraction क्या हो जाएगा x अपॉन y। ये हमको फाइंड करना है लास्ट में। फर्स्ट कंडीशन देखो यहाँ पे दिया हुआ है, denominator of a fraction is one less than twice its numerator. Denominator is, denominator क्या है देखो, denominator है y, तो हम बोल सकते हैं, चलो पहले वर्ड्स में लिख देते हैं, denominator is one less, less मतलब माइनस, तो one less than what, than twice its numerator. Twice मतलब टू मल्टीप्लाइड बाय किससे, numerator से। पढ़ो इसको अच्छे से, the denominator is one less than twice its numerator. Okay, अब denominator की जगह पे क्या डालेंगे, y, तो इधर आ जाएगा therefore y is equal to, ये टू ऐसे का ऐसा, numerator क्या है x, तो टू मल्टीप्लाइड बाय x क्या आ जाएगा टू एक्स, और ये माइनस वन जो है यहाँ पे वो ऐसे ही रहेगा। ओके, आपको आ गया y equal to two x minus one. इसको आपको सिंप्लीफाई करना है तो कर सकते हैं, क्या आ जाएगा देखो, ये टू एक्स को यहाँ पे लेके आओ तो क्या बन जाएगा माइनस टू एक्स, उसको पहले लिखना, ठीक है, फिर प्लस वाई, ये y को प्लस ही है, इधर ही रखा है इसलिए वैसे का वैसा रहेगा, इक्वल टू माइनस वन। ये हो गया अपना इक्वेशन वन।
किससे आया ये? फर्स्ट कंडीशन से। अब सेकंड कंडीशन देखते हैं। सेकंड कंडीशन देखो यहाँ पे है, if one is added to the numerator and denominator respectively, the ratio of numerator to denominator is three is to five. Second condition बहुत ही क्लियर टर्म्स में दिया है, पढ़ो फिर से। If one is added to numerator and denominator respectively, दोनों में वन ऐड कर दिया तो देखो यहाँ पे numerator denominator है, हम लोग दोनों में ऊपर और नीचे वन ऐड कर देते हैं, यहाँ पे भी वन, यहाँ पे भी वन। तो क्या बोल रहा है, the ratio of numerator denominator is three is to five. मतलब ये जो वन ऐड करने के बाद रेशियो आता है वो है three is to five. Three is to five मतलब थ्री अपॉन फाइव ना। बट numerator क्या था? Numerator था x, denominator क्या था? Denominator था y। तो उसके जगह पे सब्स्टिट्यूट करो तो मुझे मिलेगा देयरफॉर x और ये y, दोनों जगह ऊपर प्लस वन प्लस वन आ जाएगा। ये सिर्फ इसके जगह पे x लिखा, denominator के जगह पे y लिखा, equal to three upon five. Okay, अभी इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो, फाइव इधर जाएगा, थ्री के साथ ये आएगा, तो मुझे क्या मिलेगा, therefore five into x plus one is equal to three into y plus one. Five दोनों से मल्टीप्लाई होगा, फाइव इंटू एक्स आ जाएगा five x plus five into one क्या आ जाएगा five, equal to three into y आ जाएगा three y plus three into one आ जाएगा थ्री। स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आओ, थ्री वाई को इधर लेके आओ तो क्या बचेगा फाइव एक्स, थ्री वाई यहाँ पे आके माइनस थ्री वाई हो जाएगा बिकॉज यहाँ पे प्लस है। ये प्लस फाइव को उधर भेज दो, ये प्लस थ्री यहीं पे है, ये वाला प्लस फाइव उधर जाके माइनस फाइव बन जाएगा, तो आपको मिलेगा therefore five x minus three y is equal to minus two. Okay, ये हो गया अपना सेकेंड इक्वेशन खत्म। ये फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकेंड इक्वेशन को सॉल्व करना है। कैसे करना है, जैसे 5.1 में किया था, है ना। यहाँ पे दिख रहा है आपको सिर्फ y है, यहाँ पे माइनस थ्री वाई है, इसको आप थ्री बना सकते हो ना, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो पूरे इक्वेशन को तो यहाँ पे थ्री वाई आ जाएगा। फिर ये plus three y minus three y दोनों ऑपोजिट साइन है तो ऐड कर देने का, ऐड करोगे तो कैंसिल हो जाएगा ना इधर इधर। ओके, बट इंपॉर्टेंट पार्ट ये वाला है कि हमने ये जो कंडीशन है, फर्स्ट कंडीशन यूज करके हमने ये इक्वेशन निकाला और सेकंड कंडीशन यूज करके हम लोगों ने ये इक्वेशन निकाला। अब तो सिर्फ ये इक्वेशन को सॉल्व करना रह गया है जो काफी सिंपल है। कंडीशन समझ में आ गए प्रॉपरली? चलो अभी इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन को मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा हूं दोनों साइड पे, तो यहाँ पे ये देखो फर्स्ट इक्वेशन ये वाला था, दोनों तरफ थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो मुझे ऐसा मिलेगा।
दोनों तरफ 3 से मल्टीप्लाई किया। अब इसको सिंप्लीफाई करो, क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखो प्लस है, प्लस इंटू माइनस आपको देगा माइनस, 3 इंटू टू दे देगा आपको 6, पर साथ में x था देखो यहाँ पे तो x भी आएगा। फिर यहाँ पे प्लस, यहाँ पे भी प्लस, प्लस इंटू प्लस आ जाएगा प्लस, 3 इंटू वाई आ जाएगा थ्री वाई इक्वल टू, यहाँ पे 3 के आगे कुछ नहीं मतलब प्लस, प्लस इंटू माइनस आ जाएगा माइनस, फिर 3 इंटू वन आ जाएगा 3। ये आ गया एक नया इक्वेशन, इक्वेशन 3। अब ये कहाँ से आया था, ये इक्वेशन आपने इक्वेशन 1 से निकाला ना, ठीक है। अच्छा यहाँ पे इधर लिखना है 1, okay, multiplying both sides of equation 1 by 3, तो ये आपको इक्वेशन 1 से मिला है, ठीक है। अभी आप, आप इसको इक्वेशन 2 के साथ सॉल्व करो। देखो यहाँ पे माइनस थ्री वाई, यहाँ पे प्लस थ्री वाई, दोनों को ऐड करोगे तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा ना। तो एडिंग इक्वेशन 2 एंड 3, 3 को 1 के साथ सॉल्व मत करना, 3 को 1 के साथ सॉल्व करोगे ना तो 0 इक्वल टू 0 मिलेगा। क्यों? बिकॉज ये 3 आपको 1 से ही मिला है। 1 इक्वेशन को 3 से मल्टीप्लाई करके ये इक्वेशन 3 लेके आया ना, तो इसको आप 1 के साथ सॉल्व मत करना। अनयूज्ड कौन है, इक्वेशन 2 को आपने यूज नहीं किया है तो उसके साथ उसको सॉल्व करना है, ओके। तो अब एडिंग इक्वेशन 2 एंड 3 करके क्या आएगा, तो मैंने देखो ये वाला इक्वेशन और ये वाला इक्वेशन एक के ऊपर एक लिख दिया, ऐड किया तो ये minus three y plus three y cancel हो गया। सेम टर्म्स है देखो थ्री वाई थ्री वाई, लेकिन साइन अलग अलग है, माइनस और प्लस, तो ये कैंसिल हो जाएगा। एक्स एक्स दोनों के पास है, five minus six minus one आ जाएगा। यहाँ पे minus two minus three minus five हो जाएगा। दोनों तरफ माइनस है, minus minus cut, one x मतलब एक्स ही होता है ना, एंड 5, तो एक्स इक्वल टू 5 आ गया। ये 1 नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पे फाइव माइनस सिक्स वन आता है इसलिए हम लोग ने लिख दिया है, ठीक है, माइनस वन। एक्स का वैल्यू 5 आ गया, कहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे, एक्स इक्वल टू 5 आप कहीं पे भी सब्सटीट्यूट कर सकते हो, इक्वेशन 3 में, इक्वेशन 2 में, इक्वेशन 1 में, किस में भी चलेगा, ओके। तो हम लोग x equal to five equation 1 में सब्सटीट्यूट करते हैं। इक्वेशन 1 क्या था, minus two x plus y equal to minus one. Minus two x, x के जगह पे हम लोग क्या डाल देंगे, माइनस टू एक्स, एक्स की जगह पे डाल दिया five plus y equal to minus one. Minus two into five हो जाएगा माइनस टेन, वाई को इधर ही रखो, माइनस टेन को उधर भेज दो तो हो जाएगा plus ten, minus one plus ten आ जाएगा नाइन। एक्स का वैल्यू 5 और वाई का वैल्यू 9। फ्रैक्शन क्या था, फ्रैक्शन था एक्स अपॉन वाई, तो मैं बोल सकता हूं the required fraction is x के जगह पे 5 एंड वाई के जगह पे 9। ये था ना फ्रैक्शन एक्स अपॉन वाई, ठीक है। तो हम लोगों ने लिख दिया फाइव अपॉन नाइन। आया समझ में? ये वाला पार्ट तो 5.1 वाला ही पार्ट है, एक बार पूरा सोल्यूशन अच्छे से देखो।
हमने यहां तक जो किया है ना, ये ये कंडीशन फर्स्ट वाली कंडीशन से ये निकाला और सेकंड वाली कंडीशन से ये वाला इक्वेशन निकाला। ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद तो सिर्फ इक्वेशन को सॉल्व करना है जो हम लोगों ने ऑलरेडी कर लिया है 5.1 में। डन। अच्छा, मुझे लगा कि कुछ बच्चे पूछेंगे कि सर इक्वेशन सॉल्व करने का यही तरीका है क्या? ये इक्वेशन सॉल्व करने के हजारों तरीके हैं, हर बच्चा अलग मेथड से कर सकता है। एंड में आंसर यही आएगा, आपको राइट ही मिलेगा। एक मैं और मेथड करके बताता हूँ, सब्सटीट्यूशन मेथड किया था ना हमने। ट्राई करो कि सब्सटीट्यूशन यूज ही मत करो, जनरल मेथड ही यूज करो। जनरल मेथड मैक्सिमम टाइम सबसे ईजी मेथड होता है, लेकिन कुछ कुछ केसेस में सब्सटीट्यूशन मेथड ईजी होता है। जैसे कि यहाँ पे y इक्वल टू आ रहा था ना, तो सीधा देखो y के जगह पे सब्सटीट्यूट कर दिया तो काम हो जाएगा। तो मैंने यही सेम क्वेश्चन सब्सटीट्यूशन मेथड से भी सॉल्व किया। एक बार देख लो, पहले ये नोटबुक में कॉपी कर लो, ये फर्स्ट पेज और ये सेकंड पेज हो गया। यहां देख लो सेम क्वेश्चन, यहाँ पे मुझे y equal to two x minus one आया ना, उसके बाद मैंने टू एक्स को यहाँ पे लाया ही नहीं, इसी को इक्वेशन वन दे दिया नंबर, ठीक है। फिर जो सेकेंड इक्वेशन आया वो सेम टू सेम, कुछ अलग नहीं किया। फिर इसको सॉल्व कैसे किया वन और टू को, ये जो वैल्यू है ना y equal to two x minus one, directly substitute कर दिया इक्वेशन टू में y के जगह पे। तो five x minus three y के जगह पे क्या किया, टू एक्स माइनस वन। फिर इसको सॉल्व किया तो देखो सीधा x इक्वल टू फाइव आ गया। ओके, आंसर सेम आने वाला है, पर सब्सटीट्यूशन मेथड यूज किया मैंने, याद है 5.1 में वो भी सिखाया था। फिर ये x इक्वल टू फाइव कहाँ सब्सटीट्यूट किया, इक्वेशन वन में, x equal to five equation one में सब्सटीट्यूट किया तो y का वैल्यू आ गया नाइन। फिर से रिक्वायर्ड fraction is five upon nine. आपको चाहिए तो ये भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पहला जो मैंने सिखाया वही करो, ये सिर्फ आपके इंफॉर्मेशन के लिए था। ओके, आंसर सेम आने वाला है दोनों मेथड से। समझ में आ गया सेकंड क्वेश्चन अच्छे से? Numerator denominator वाला क्वेश्चन आया तो टेंशन नहीं लोगे ना, आ जाएगा ना? एकदम इजी कंडीशंस दिया होता है, वो कंडीशन देख के आपको सिर्फ उसको इक्वेशन में बना के इक्वेशन सॉल्व करना होता है। नेक्स्ट करते हैं थर्ड क्वेश्चन, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, आपको समझ में आएगा। देखो, the sum of ages of Priyanka and Deepika is 34 years. दोनों के एज का सम किया तो 34 इयर्स आता है। Priyanka इज एल्डर, मतलब Priyanka बड़ी है किससे, Deepika से। कितनी साल बड़ी है, 6 years. Then find their today's ages. देखो दो अननोन्स है, Priyanka और Deepika के एजेस फाइंड करने। टुडेज मतलब आज वो लोग कितने साल के, ये जो इंफॉर्मेशन दिया है वो आज का है, ठीक है। तो दो अननोन है, Priyanka और Deepika, और दो कंडीशन दिया हुआ है। पहला कंडीशन है कि दोनों का सम किया एज का तो 34 इयर्स आता है, एंड Priyanka जो है वो Deepika से 6 साल बड़ी है। ओके, तो पहले क्वेश्चन समझते हैं अच्छे से, कंडीशंस अच्छे से समझते हैं, फिर उसको सॉल्व करेंगे।
तो यहाँ देख लो, sum of ages of Priyanka and Deepika, Priyanka और दीपिका को ऐड किया तो 34 इयर्स आता है। फिर Priyanka is elder to Deepika by 6 years, मतलब Priyanka का एज कैसे निकालेंगे? Priyanka का age will be equal to जो भी दीपिका का एज आया उसमें 6 ऐड कर देंगे, क्योंकि Priyanka उससे 6 साल बड़ी है ना, तो दीपिका का जो भी एज आएगा उसमें 6 ऐड कर देंगे तो Priyanka आ जाएगी। इसलिए Priyanka देखो मुंह बिगाड़ती है क्योंकि वो बड़ी है बेचारी। तो यहाँ पे ये दो कंडीशंस दिया हुआ है, तो अगर मैंने Priyanka को x ले लिया और दीपिका को y ले लिया तो मैं बोल सकता हूँ ना कि x plus y is equal to 34 बोल सकता हूँ। एंड यहाँ पे देखो मैंने Priyanka को x लिया है ना, तो x is equal to y plus 6, दो इक्वेशन आ गए ना। देखो पहला इक्वेशन आया x plus y is equal to 34, क्योंकि दोनों के एज का सम 34 है। And Priyanka x is equal to Deepika का जो y एज है प्लस 6, इसमें आप y को इस तरफ लेके आओ तो क्या मिलेगा x minus y equal to 6। Equation 1, equation 2, दोनों इक्वेशन को सॉल्व करो और कैलकुलेट कर लो। इक्वेशन सॉल्व करना भी बहुत ईजी है, देखो प्लस वाई माइनस वाई सीधा ऐड करके सॉल्व हो जाएगा। सिर्फ ये कंडीशन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी एज वाले प्रॉब्लम्स आएंगे ना, उसमें एक प्रॉब्लम आता है, वो आज अभी तुमको पता नहीं चल रहा बिकॉज इसमें कॉम्प्लिकेशन किया नहीं है, लेकिन ये जो टुडे दिया है ना, ये वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। ये केस में इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एज के अच्छे प्रॉब्लम्स होंगे ना उसमें ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आपने अगर एज स्टैंडर्ड के मेरे लेक्चर्स देखे हैं 12.2 के, तो उसमें एज के ऊपर अच्छे प्रॉब्लम्स थे। आया समझ में? खुद से ट्राई करोगे क्या? ये बहुत ही टाइम पास। देखो मैंने दोनों इक्वेशन भी दे दिया आपको, सिर्फ उतना लिखो let Priyanka's age be x years, Deepika's age today be y years, और फिर उसको सॉल्व करना शुरू करो। चलो वीडियो पॉज करो और ये पूरा क्वेश्चन खुद से ट्राई करना है। ऐसा मत सोचो सर ऐसे ही होमवर्क दे रहे हैं, मैंने आपको दो क्वेश्चन बहुत ही डिटेल में सिखाया, ये भी मैंने आपको इक्वेशन बता दिया, सिर्फ आपको लिखना है, और लिखने तो आना ही चाहिए ना, हर बार थोड़ी ना याद करके लिखोगे कि अच्छा एक बार क्वेश्चन देख लेंगे फिर हमको आएगा लिखने को, खुद से भी लिखने को आ सकता है। चलो ट्राई करो। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया let the age of Priyanka be x years today, आज की बात चल रही है, and age of Deepika be y years today. पहली कंडीशन है कि उनका सम जो है, sum of ages of Priyanka and Deepika is 34 years, तो Priyanka's age plus Deepika's age आपको 34 पता है, Priyanka के जगह पे एक्स आ जाएगा एंड दीपिका के जगह पे वाई आ जाएगा, तो x plus y equal to 34, ये हो गया फर्स्ट इक्वेशन। सेकेंड क्या है, Priyanka is elder to Deepika by 6 years, मतलब अगर मुझे Priyanka का एज फाइंड करना है तो मैं दीपिका का एज फाइंड करूंगा और उसमें 6 ऐड कर दूंगा तो इक्वल हो जाएगा ना, क्योंकि Priyanka दीपिका से 6 साल बड़ी है तो प्लस 6 आएगा ना दीपिका में। बट Priyanka का एज हमने लिया था एक्स, तो उसके जगह एक्स, दीपिका के जगह वाई और 6 तो 6 ही है। फिर इसको वाई को उस तरफ लेके जाओ तो क्या हो जाएगा माइनस, तो एक्स माइनस वाई, 6 को इधर ही रखो, प्लस 6 को 6 लिख सकते हो। तो आपको इक्वेशन 1 एंड 2 सॉल्व करना है। ध्यान से देखो, सिर्फ इक्वेशन 1 and 2, इसको सॉल्व करना है। ओके, सीधा समझ में आ रहा है। इधर देखो 1 है, इधर भी 1 है, यहाँ पे प्लस वन, यहाँ पे माइनस वन, अपोजिट साइन है ना, तो ऐड कर देने का। ठीक है, तो आप ऐड इक्वेशंस 1 एंड 2 में देखो, पहले 1 लिख लिया, इधर 2 लिख लिया, ये प्लस वाई और माइनस वाई कट जाएगा। यहाँ पे x प्लस एक्स मतलब क्या, one x plus one x which is nothing but two x. ये प्लस यहाँ इधर, ये one x plus one x आ गया टू एक्स और थर्टी फोर प्लस सिक्स आ गया फोर्टी। एक्स का वैल्यू फाइंड करना है तो 2 यहाँ पे मल्टीप्लाई और उसको वहाँ पे भगाओ, वहाँ जाके डिवाइड होगा। इसको कट करेंगे बिकॉज दोनों एक ही टेबल में जाते हैं, 2 के टेबल में जाते हैं ना दोनों, टू वन ज़ार और ये हो जाएगा टू टू ज़ार फोर, टू जीरो ज़ार जीरो। तो एक्स आ गया twenty upon one which is nothing but twenty. X मिल गया। अब इसका वैल्यू 1 में भी सब्सटीट्यूट कर सकते हो, 2 में भी कर सकते हो। मैंने x equal to twenty one में सब्सटीट्यूट किया, देखो 1 है, x plus y equal to thirty four, वहाँ पे एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा 20, तो अपने को मिलेगा twenty plus y equal to thirty four. Y को इधर ही रखा, 20 को उधर भेजा, यहाँ पे प्लस ट्वेंटी था, वहां जाके माइनस ट्वेंटी हो गया, थर्टी फोर माइनस ट्वेंटी आ जाएगा 14। एक्स भी मिल गया, वाई भी मिल गया। तो एक्स क्या था, Priyanka का age today, right, and Y था Deepika का एज टुडे। तो मैं बोलूंगा age of Priyanka is 20 years today and the age of Deepika is 14 years today. Age तो चेंज होते रहता है ना हर साल, हर बार चेंज होता है, इसलिए टुडे लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। टुडे लिखो या प्रेजेंट लिख दो, present age of Priyanka is 20 years and the present age of Deepika is 14 years. Present tense होता है ना इंग्लिश में। देख लो पूरा सोल्यूशन एक बार, खुद से आया क्या? अगर खुद से आया तो कमेंट्स में मुझे बताओ कि ये क्वेश्चन खुद से किया एंड आपको करेक्ट आंसर आया। नहीं आया तो कोई टेंशन नहीं है, एक बार सोल्यूशन देख लो, आपको समझ में आएगा। बहुत ही सिंपल है, कहाँ पे मिस्टेक किया है चेक कर लो एक बार। डन। तो बच्चों आज मैंने Practice Set 5.2 के Lecture 1 में आपको Question 1 सॉल्व कराया, 2 कराया एंड 3 कराया। हमने बहुत ही आराम से एक एक कंडीशन समझ के सॉल्व किया हुआ है। थोड़ा टाइम लगेगा Practice Set 5.2 खत्म होने में, बिकॉज वर्ड प्रॉब्लम्स का क्या बहुत ऐसे हवा बना रखा है बच्चों ने कि बहुत डिफिकल्ट होता है। नहीं होता है डिफिकल्ट, सिर्फ कॉन्सेंट्रेट करके सॉल्व करेंगे तो ये सेम नॉर्मल प्रॉब्लम जैसा ही है। ठीक है, आपको वर्ड्स को इक्वेशन में कन्वर्ट करना है। ओके, तो खत्म करते हैं आज का लेक्चर यहीं पे। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर सकते हो, कर ही लो लाइक, इतना बड़ा वीडियो देखा है आराम से एकदम मस्त, मैंने आपको 3 क्वेश्चन समझाया है तो लाइक तो कर ही सकते हो। लिंक भी अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी वर्ड प्रॉब्लम्स इतना ही अच्छे से समझ में आ जाए। अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो सब्सक्राइब, क्योंकि हम लोग ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही 5.2 का Lecture 2 आए आपको नोटिफिकेशन आए और आपको इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा। आप जब भी कमेंट्स में मुझे बताते हैं कि आपको क्या सही लग रहा है, क्या आपका फीडबैक है, क्या और क्या एक्स्ट्रा डालना चाहिए, वो पढ़ के फिर मैं नेक्स्ट वीडियोस पे काम करता हूँ। Thank you so much for watching this video.